हेलो गाइस, मैं हूं काजल और आप देख रहे हो kajal ki pregnancy। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी Pregnancy भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक ये है कि अमावस्या पे बेटा होता है या फिर एक बेटी होती है। जैसे कि फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि आज जो है बहुत बड़ी अमावस्या है, तो इस महीने जो है, इस महीने के पंद्रह दिन के अंदर आपको बेबी बॉय होगा या फिर गर्ल होगा। अगर आपने, जब मैं आपको बताती हूँ फ्रेंड्स, बहुत सारे मेरे पे इस टॉपिक के ऊपर कमेंट आते हैं कि दीदी हमारी लास्ट डेट जो है वो इतने को आई थी और हम कब कंसीव करें ताकि हमको जो है बेबी बॉय होने के ज़्यादा चांस हो। तो फ्रेंड्स, जो हमारे घर के बड़े बुज़ुर्ग होते हैं वो ऐसा बोला करते हैं कि अंधेरी रात में अगर आप कंसीव करते हो तो आपको बेटा होगा या फिर बेटी होगी। आपको कब कंसीव करना चाहिए बेबी बॉय के लिए, वो जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। क्योंकि फ्रेंड्स, ओवुलेशन से के बाद जब आपका अंडा रिलीज़ होता है, उसके बाद जब आप कब रिलेशन बना रहे हो, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप सम दिनों में रिलेशन बनाते हैं तो आपको बेबी बॉय होने के ज़्यादा चांस होते हैं। और साथ में मैं बेबी बॉय के कुछ ऐसे सिम्टम्स भी आपके साथ शेयर करूंगी जिसको सुन के आपको कहीं ना कहीं अंदाज़ा लग जाएगा कि आपके गर्भ में होने वाला शिशु जो है वो एक बेटा होगा या फिर एक बेटी होगी। फ्रेंड्स, मैं और मेरा चैनल जो है लिंग में भेदभाव नहीं करते हैं और ना ही आपको करना सिखाते हैं, बट सभी के मन में ये जिज्ञासा होती है जानने की कि आने वाली संतान मेरी एक क्या होगी, इसलिए मुझे वीडियो बनाती हूँ और आप लोग बहुत इंटरेस्ट लेके देखते भी हैं। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक गुजारिश ज़रूर करूँगी कि जिस किसी ने भी अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट करना। उससे क्या होगा, हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जाएगी और आप मेरी वीडियोस को देख सकते हो। अगर आपको ऐसी और इन्फॉर्मेशन देखनी है, बेबी बॉय के सिम्टम्स जानने हैं, तो फटाफट से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो बात करते हैं फ्रेंड, जैसे कि अमावस्या, जो हमारे घर के बड़े बुजुर्ग होते हैं फ्रेंड्स, मैंने ये बताया था फ्रेंड्स कि हमारे यहाँ पे, मेरे अकॉर्डिंग मेरे यहाँ पे जो होता है ना कि पूर्णिमा पे जब आप कंसीव करते हो तो बेबी बॉय ज़्यादा होते हैं। बट मेरी बहुत सारी सब्सक्राइबर के इस टाइम पे मैसेज आए थे कि दीदी आप ये बात गलत बोल रहे हो। तो देखिए, जो हमारे यहाँ पे बात हुई थी वो मैंने आपको बताई थी। ऐसा नहीं है फ्रेंड्स कि जिन्होंने पूर्णिमा पे, पूर्णमासी के आसपास अगर कंसीव किया होगा तो उनको जो है बेबी बॉय नहीं हुआ होगा, ठीक है। बट मैं आपको बताना चाहती हूँ, बहुत ही क्लियर आपको ये मैसेज देना चाहती हूँ कि आज है, जैसे कि आज सोलह तारीख है और आज है अमावस्या, ठीक है। अमावस्या है तो अमावस्या को बोलते हैं अंधेरी रात। अंधेरी रात के, के जब जैसे कि आज है सोलह तारीख, अगर आपको सोलह तारीख को पीरियड स्टार्ट हुए हैं, मतलब कि अगर आज आपको पीरियड स्टार्ट हुए हैं तो उसके अगर आपको छठे दिन, छठे दिन हो गया फ्रेंड्स, मतलब कि सम संख्या, छठे दिन क्या हो गई आपकी सम संख्या। विषम संख्या क्या हो गई कि अगर आप पाँचवें दिन रिलेशन बनाते हैं तो आपको जो है बेबी गर्ल होगा। अगर आप छठे दिन से ऑल्टरनेट डेज़ पे रिलेशन बनाते हैं, जैसे कि छठे दिन बनाया, फिर सात को छोड़ दिया, फिर आठ को बनाया, तो ये सम संख्या होती है। और अगर इन्हीं दिनों पे अगर आपको कंसीव भी हो जाता है, ये बात आपको नोट करके रखनी पड़ेगी कि हमने रिलेशन कब बनाया है, ताकि आपको जब पीरियड नहीं आएंगे नेक्स्ट, नेक्स्ट मंथ में, तब आपको पता लग जाएगा कि हमने इस टाइम पे जो है रिलेशन बनाया था, उस टाइम पे अंधेरी रात थी या उजाले रात थी। तो फ्रेंड्स ये बात आपको खुद ही कंफर्म करनी पड़ेगी। जैसे कि फ्रेंड्स आज है सोलह तारीख, सोलह तारीख से लेके और जो तीस तारीख आएगी, तीस तारीख को जैसे कि जब राखी आएगी तो राखी पे पूर्णिमा होगी, तो सोलह से लेके तीस के बीच में जो भी आप कंसीव करते हैं और जिन महिलाओं ने भी कंसीव किया होगा तो उनको हमारे घर के बड़े बुज़ुर्ग बोला करते हैं कि जिन महिलाओं को अंधेरी रात में कंसीव होता है, मतलब कि अमावस्या पे अगर आप कंसीव करते हो तो बेबी बॉय होने के ज़्यादा चांस होते हैं। ये मेरी बहुत सारे सब्सक्राइबरों का कहना है और आपका कहना अब क्या है फ्रेंड्स, ये आप मुझे बता दी बताना, क्योंकि फ्रेंड्स मैंने पहले जो वीडियो बनाई थी ना, मैंने उसमें ये बताया था कि पूर्णिमा पे बेबी बॉय होता है। जैसे कि फ्रेंड्स मेरे साथ ये बात बिल्कुल सटीक बैठी थी और दो तीन जनों के साथ ये बिल्कुल सटीक बात हुई थी कि पूर्णिमा पे बेबी बॉय होता है। तो ना तो आप पूर्णिमा की बात सही मानते हो, ना आप अमावस्या की बात सही मानते हो, तो मैं आपको क्या बताऊं, आप ये मुझे खुद ही बता दीजिएगा। अभी भी ये जो मैं वीडियो बना रही हूँ ना अमावस्या वाली, ये आप ही के ही थ्रॉट बता रही हूँ, क्योंकि आप लोगों ने ही मुझे मैसेज करके बताया है कि अमावस्या पे कंसीव करने पे जो है बेबी बॉय होता है और वो अंधेरी रात होती है। मेरे पास इसके ऊपर बहुत सारे मैसेज आए थे, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई थी। और फ्रेंड्स आप लोग ऐसे मैसेज करते हो कि दीदी मेरी ये डेट है और मुझे बेबी बॉय होगा या गर्ल होगी, तो फ्रेंड्स देखिए मेरे पास ना जब आपके जैसे कि बहुत सारी गर्भवती महिला थी ऐसी मैसेज करती हैं कि उनकी जो पीरियड डेट थी वो सात महीने पहले की थी, आठ महीने पहले की थी, बस हाल फिलहाल में डिलीवरी होने वाली है, तो मैं कितना कैलेंडर को देखूंगी ये बताओ आप। मैं बार बार कैलेंडर को तो नहीं देख सकती हूँ ना, मेरे पास इतना भी टाइम नहीं होता कि मैं बार बार आपकी डेट देखूँ, फिर उसके बाद ये देखूँ कि आपकी डिलीवरी डेट कब है और उसके पास आसपास क्या पड़ रहा है, अमावस्या पड़ रही है या फिर मावस पड़ रही है। तो बस फ्रेंड्स आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आपने अमावस्या पे कंसीव किया है तो आपको ज़्यादा चांस जो है बेबी बॉय के होते हैं, ठीक है। और ये हमारे घर के बड़े बुजुर्ग भी बोलते आ रहे हैं और बहुत सारी गर्भवती महिला के ऊपर जो है ये बात बिल्कुल सटीक बैठी है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट पॉइंट ये है, जो हमारे घर के बड़े बुज़ुर्ग होते हैं वो ये बोलते हैं जब आपको डॉक्टर जो है डिलीवरी डेट दे करके रखते हैं, अगर उस डिलीवरी डेट से जैसे कि बहुत सारी महिला ऐसी होती है जिनका नवा महीना लगते ही डिलीवरी हो जाती है, ठीक है, अगर जिन महिलाओं का नौवां महीना लगते ही डिलीवरी हो जाती है एक हफ्ते के अंदर अंदर या दस दिन के अंदर, तो उनको बेबी गर्ल होने के ज़्यादा चांस होते हैं।
ठीक है, नौवां महीना लगते ही मतलब कि मतलब कि थर्टी सिक्स वीक्स कंप्लीट होते ही थर्टी सिक्स वीक में आपने कदम ही रखा है और तुरंत आपकी जो है एक दो दिन के अंदर जो है डिलीवरी हो गई है, तो आपको बेबी गर्ल होने के ज़्यादा चांस होते हैं। वहीं पे अगर आपने थर्टी सिक्स मतलब कि नौवें महीने के अंदर पैर रख दिया है और आपके थर्टी सिक्स वीक भी चले गए हैं, थर्टी सेवन वीक भी चले गए हैं और थर्टी एट वीक भी चली गया है, उसके आसपास जो है आपकी डिलीवरी हो रही है, मतलब कि नौवां महीना लग गया है और नौवां महीने का भी अगर आपका आधा निकल गया है महीना, तो आपको पेन स्टार्ट हो रहे हैं, तब आपकी डिलीवरी का जो जो भी प्रक्रिया चल रही है उस टाइम पे चल रही है, तो आपको बेबी बॉय होने के ज़्यादा चांस होते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स देखिए, ये जो लक्षण है ना, लक्षण क्या बोलते हैं इसको, बोलते हैं पेन आना। ये बात मेरे ऊपर बिल्कुल सच हुई थी, क्योंकि जैसे कि सब लोग बड़े बुज़ुर्ग बोलते हैं कि जो लड़के होते हैं गर्भ के अंदर वो बहुत ज़्यादा आलकसी होते हैं, बहुत ज़्यादा आलस दिखाते हैं, तो वो आने में भी बहुत टाइम लगाते हैं। ये बात मेरे ऊपर सही बैठी बिल्कुल, क्योंकि फ्रेंड्स मेरा भी नौवां महीना लग चुका था और नौवां महीना भी आधा निकल गया था। सब लोग वेट कर रहे थे कि मैं हॉस्पिटल कब जाऊंगी, तो बहुत सारे वेट करने के बाद जब मेरा दसवां महीना कुछ दिनों में लगने ही वाला था, उससे दस दिन पहले जो है मेरी डिलीवरी हो गई थी। तो अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है कि आपकी डिलीवरी की जो टाइम है वो थोड़ा मतलब लॉन्ग हो रहा है, बहुत ज़्यादा आपको डिलीवरी के लिए टाइम देना पड़ रहा है अपना, तो आपको हो सकता है कि आपके गर्भ में बेबी बॉय हो। ये एक्सपीरियंस मेरा भी कहलाता है और हमारे घर के बड़े बुज़ुर्ग भी कहते हैं कि जिन महिलाओं की लेट डिलीवरी होती है उनको जो है बेबी बेबी बॉय होने के ज़्यादा चांस होते हैं। अब आपका मैसेज मेरे पास ये आएगा कि दीदी हमारा तो ना नौवां महीना लगते डिलीवरी हो गई थी और हमको भी जो है बेबी बॉय हुआ था। तो फ्रेंड्स मैं ऐसे तो बोल ही नहीं रही हूँ कि जो मैं बात बोलती हूँ वो पूरा हंड्रेड परसेंट होगा और आपको बेबी बॉय होगा अगर ऐसा हुआ तो। देखिए पांचों उंगली बराबर नहीं होती है, ऐसी हर एक महिला के सिम्टम्स जो है आप खुद समझदार हो कि हर एक महिला की कंसीव करने की डेट अलग होती है, हर एक के अंदर हार्मोन्स अलग क्रिएट होते हैं, हर एक की बच्चे की ग्रोथ अलग होती है, तो हर एक के साथ हर एक लेडी के साथ एक एक सिम्टम जो है वो अलग अलग होते हैं। कई बार क्या होता है कि दोनों लेडीज़ को ना सेम सिम्टम्स हो रहे होते हैं कि जो लेडीज़ को पहली लेडीज़ को होते हैं वो सेकंड लेडीज़ को भी होते हैं, मगर एक को लड़की हो जाती है और एक को लड़का हो जाता है। तो ऐसे तो नहीं बोल सकते हैं ना कि मुझे लड़का क्यों नहीं हुआ, उसको तो लड़का ही हुआ है। तो ये बात बोलना बहुत बहुत ही ज़्यादा दुखदाई होगा कि आप लोग ये बात मेरी समझ नहीं पाते हो और मेरे पास मैसेज कर देते हो कि ये बात आप गलत बोल रहे हो। और फ्रेंड्स मेरे पास एक मैसेज और आया था कि दीदी आप बेबी बॉय के ही सिम्टम्स बताते हैं और जो प्रेगनेंसी में खाना पीना चाहिए, नॉर्मल डिलीवरी के लिए क्या करना चाहिए, तो हमें क्या करना चाहिए। तो फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहती हूँ, मेरा एक और चैनल है kajal pregnancypoint, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, kajalpregnancypoint मेरा चैनल है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी।
तो उसके ऊपर मैं वीडियोस बनाती हूँ कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी के लिए क्या करना चाहिए, क्या खाना चाहिए, क्या पीना चाहिए, क्या आपके लिए सही होता है, कब आपको अल्ट्रासाउंड करवाना चाहिए, कब नहीं करवाना चाहिए। तो वो सारी इन्फॉर्मेशन उस पर देती हूँ मैं। तो आप फटाफट से जाके वहाँ पे भी विज़िट कीजिए और उस चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि वहाँ पे मैं आपको नॉर्मल डिलीवरी के टिप्स, बच्चे को हेल्दी कैसे रखना है अगर वो कमज़ोर है, आपको अपनी डाइट में क्या खाना चाहिए ताकि मिसकैरेज ना हो, तो वो सारी टिप्स ए टू जेड में वहाँ पे देती हूँ। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय।